नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे Ohm's Law के बारे में, डेफिनेशन ऑफ ओम देखेंगे और सिग्निफिकेंस ऑफ आर देखेंगे। तो ये तीनों चीज़ें इसके अंदर डिस्कस करेंगे। तो Ohm Law कहता क्या है? अब जो Ohm Law है वो दो चीज़ों को रिलेट करता है। एक तो जो हो गया पोटेंशियल डिफरेंस, जो कि सर्किट के अराउंड हमारा होता है, जो हम इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज के अंदर जो है अक्रॉस उसके देते हैं, उसका यूज़ करते हैं, और उसके अंदर जो करंट प्रोड्यूस होता है, तो करंट प्रोड्यूस जो है और पोटेंशियल डिफरेंस जो है, इन दोनों को ये रिलेट करता है। तो अकॉर्डिंग टू Ohm Law क्या है, current flowing through a conductor. अब कोई भी कंडक्टर है, कंडक्टर क्या होता है, जिसको अंदर से आसानी से करंट फ्लो कर सकता है। तो current flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference, कि वो पोटेंशियल डिफरेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। करंट का सिंबल क्या होता है, आई, तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, वी के, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस जो आपने अप्लाई किया है across the ends of the conductor. अब यहाँ पे देखिए आपने एक बैटरी का यूज़ किया है जिसके थ्रू आप जो है इसके अंदर करंट सप्लाई करेंगे। ए एमीटर है, वो वोल्ट मीटर है। ये जो सिंबल है ये की का सिंबल होता है, तो ये की है और ये रियोस्टेट है, ये रजिस्टर है। तो ये सिंबल हम पिछले लेक्चर के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। अब जो करंट फ्लो की डायरेक्शन होगी वो प्लस से इस तरह से इस तरह से चलेगी वो, यानी कि प्लस सिंबल से जो बैटरी का है और माइनस तक आएगी, इस तरह से करंट की डायरेक्शन होगी। आई आप इस तरह से शो कर सकते हैं। अब ये आई है वो हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल we के है अकॉर्डिंग टू Ohm Law, जब हम सारी फिजिकल कंडीशंस को सेम रखते हैं, सेम रखें, बाकी की सारी फिजिकल कंडीशन सेम है, तो I directly proportional V होता है, या फिर आप इसको V directly proportional I लिख सकते हैं। अगर आप इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन को हटाते हैं तो वो यहाँ पर आप I R लगा सकते हैं, यानी कि आर का आप यूज़ कर सकते हैं। अब ये जो आर क्या है, इसको आप प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट कह सकते हैं, या फिर आप इसको बोल सकते हैं जो रेजिस्टेंस है कंडक्टर का, तो रेजिस्टेंस भी आप इसको बोल सकते हैं। रेजिस्टेंस की वो क्या होती है, ओम। तो ये भी हमें याद रखनी है कि ये जो है रेजिस्टेंस की एसआई यूनिट होती है। रेजिस्टेंस की एसआई यूनिट ये हो गई हमारी ओम, तो ये हमारी होती है। और इसको हम डिनोट किससे करते हैं, जो ओम है इसका सिंबल होता है ओमेगा, और ओमेगा को हम इस तरह से डिनोट करते हैं, ये ओमेगा का साइन होता है, तो ये ओमेगा का साइन हो गया। अब डेफिनेशन ऑफ ओम क्या है, अब हमने ओम जाना कि ये है क्या, रेजिस्टेंस की एसआई यूनिट है। तो यहाँ से इस फॉर्मूले में से आप आर को निकाल लीजिए, आर क्या हो जाएगा हमारा, we by आई हो जाएगा, यानी कि रेजिस्टेंस जो है we by आई हो जाता है। अब अगर आप V को वन वोल्ट पुट कर दें, V क्या है, वोल्टेज है, वन वोल्ट पुट कर दें, I को आप वन एम्पियर पुट कर दें, I current है तो एम्पियर में, तो R जो है हमारा ये क्या हो जाएगा, वन ओमेगा हो जाएगा, वन ओमेगा। अब इसका मतलब क्या है कि जो हमारा वन ओमेगा है या वन ओम, कुछ भी आप कह लीजिए, जो वन ओम है तो ये क्या है, जब कंडक्टर का जो रेजिस्टेंस है वन ओम कब होगा, जब वो वन एम्पियर का जो करंट है उसके अंदर फ्लो करेगा और जो पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई होगा वो वन वोल्ट का होगा उस सर्किट के अंदर, तो रेजिस्टेंस जो होगा वो हमारा वन ओम होगा जब वन एम्पियर का करंट फ्लो करे, अप्लाइड जो पोटेंशियल डिफरेंस हो वन वोल्ट हो सर्किट के अंदर। अब बात कर लेते हैं इसके सिग्निफिकेंस की। जो आर का सिग्निफिकेंस है वो है क्या, यानी कि इस रेजिस्टेंस का हमें फ़ायदा क्या है, तो इसकी सिग्निफिकेंस की हम बात कर लेते हैं कि क्या फ़ायदा रहेगा। तो आर जो है वो हमारा रेजिस्टेंस है, ये हमें पता है। रेजिस्टेंस का मतलब क्या है? रेजिस्टेंस का मतलब है कि ये फ्लो ऑफ करंट को ऑब्स्ट्रक्शन देगा, उसका विरोध करेगा, जो भी हमारा करंट फ्लो करेगा। सर्किट के अंदर से हमारा करंट फ्लो कर रहा है तो ये उसको ऑब्स्ट्रक्शन दे रहा है, रुकावट उसको दे रहा है। जैसे कि आपने देखा होगा जो वायर्स हैं वो गर्म हो जाती हैं जैसे जैसे जो है आप उसके अंदर करंट सप्लाई करते रहते हैं। तो अगर आर जो है ज़्यादा होगा, अगर आर की सब जो है आर की वैल्यू आप बढ़ा दें तो जो करंट है, जो करंट है यानी कि जो आई है वो क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा। तो आर अगर मोर, रेजिस्टेंस मोर, तो करंट क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा। और सेम वैल्यू के लिए, पोटेंशियल डिफरेंस की सेम वैल्यू के लिए, same value of potential difference, तो यहाँ पर ये सिग्निफिकेंस आता है। जैसे जैसे आप सर्किट्स को चेक करते हैं तो रेजिस्टेंस की वैल्यू को बढ़ाकर आप करंट की वैल्यू को कम कर सकते हैं और same value of potential difference वो रहती है। इसी तरह से इसकी वैल्यू को आप कम करके करंट की सप्लाई को बढ़ा सकते हैं, same value of potential difference रहती है। तो इसका सिग्निफिकेंस आता है जब आप ऑब्जर्वेशन लेते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो वहाँ पर आप रियोस्टेट का यूज़ करते हैं कम ज़्यादा करने के लिए रेजिस्टेंस को, या फिर वेरिएबल रजिस्टर का यूज़ करते हैं। तो अलग-अलग तरह से इसका जो सिग्निफिकेंस देखने को मिलता है एक्सपेरिमेंट्स के अंदर। तो ये था हमारा Ohm's Law. तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।